साहस, सरोकार।
अरे नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप देखना शुरू कर चुके हमारा खास प्रोग्राम बात अपने देश की। महत्वपूर्ण मुद्दा क्या बोलें या खुशी बोलें या तीन दशकों का इंतजार बोलें, यहाँ पर जो इंतजार की हम बात करने जा रहे हैं वो बात करने जा रहे हैं जम्मू और कश्मीर, यानी हमारा वो राज्य जिसको हम भारत का स्वर्ग बोलते हैं। व्यवस्थाओं से, खूबसूरती से, वादियों से, पर ये भारत का स्वर्ग पिछले तीन दशकों से एक ऐसी व्यवस्था के अधीन था जो अब तक सुधर नहीं पाई थी। सुधरने की बात अगर हम करें तो यहाँ पर जो सिनेमा हॉल थे 1980 में अगर हम बात करें जम्मू कश्मीर के, तो उस समय जम्मू कश्मीर में सिनेमा हॉल की अगर हम बात करें तो सिनेमा हॉल जम्मू कश्मीर में कुल सिनेमा हॉल 15 थे। और उसके बाद जब उन्नीस सौ नवासी में, उन्नीस सौ उन्यासी में, माफ़ी चाहता हूँ, उन्नीस सौ उन्यासी में जब चरमपंथियों ने कहा कि फिल्में हैं ये गैर इस्लामिक हैं, उसके बाद जम्मू कश्मीर में एक अलग आगाज हो गया और लगातार फिल्मों को टारगेट किया जाने लगा और सिनेमाघर बंद कराने लगे। और ये पराकाष्ठा ये हुई कि उन्नीस सौ नवासी में अल्लाह टाइगर नामक उग्रवादी संगठन ने जम्मू कश्मीर में सारे थिएटरों को, सारे सिनेमा हॉलों को बंद कर दिया। इतना बंद कर दिया कि कोई खोलने के लिए तैयार ही नहीं थे। वो आतंक, आतंक की धमकियां और घटनाएं ये बताती हैं कि घाटी में सिनेमा बर्बाद हो चुका था, घाटी के लोगों से सिनेमा दूर जा चुका था, क्योंकि वहां पर आतंकी साया इस तरह से लगा हुआ था कि वहां पर कोई भी विकास की बात करना या कोई भी अच्छी बात करना अगर आतंकवादियों को या समूहों को खराब लगती थी तो वहां पर जो भी एक ऐलान होता था उसी ऐलान को सबको मानना पड़ता था, अन्यथा उसको अपनी जान से हाथ धोना पड़ता था। और ऐसी व्यवस्था है, ऐसी स्थिति कश्मीर में रही। उसके बाद जब उन्नीस सौ छियानवे में भी प्रयास किया गया कि सिनेमाघर खुले, उन्नीस सौ निन्यानवे की बात करें तो फारूक अब्दुल्ला सरकार थी और फारूक अब्दुल्ला सरकार ने भी रीगल, नीलम और ब्रॉडवे नाम के तीन सिनेमाघरों की शुरुआत की और प्रयास किया कि यहाँ पर दोबारा चीज़ें शुरू की जाए। उसी वक्त जब रीगल का पहला शो दिखाया जा रहा था, घटना हुई, आतंकी घटना हुई और उस आतंकी हमले के बाद सरकार को अपना वो फैसला रद्द करना पड़ा। उसके बाद फिर मुफ्ती सरकार आई 2017 में, जो कि भाजपा के साथ गठबंधन करके आई थी, और उसमें भी प्रयास किया गया कि हम लोग सिनेमा को दोबारा शुरू करें, यानी तीन दशक का इंतजार को ख़त्म करें। पर यह भी केवल एक उद्देश्य ही रह गया, केवल कल्पना ही रह गई। उसके बाद जब 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाया गया तो ये बात स्पष्ट हो गई कि जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम के तहत अब जम्मू विकास की धारा में शामिल हो पाएगा। यानी जम्मू में अब केंद्रीय कानून, यानी जो लगभग हम बात करें तो 890 केंद्रीय कानून है, वो सारे केंद्रीय कानून अब जम्मू कश्मीर में लागू होंगे और उसकी व्यवस्थाओं के चलते अब चीज़ें बेहतर की जाएंगी। और जिसकी अगर हम चरणबद्ध शुरुआत की बात करें तो जिसके तहत आज उपराज्यपाल मनोज सिन्हा, जो कि जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हैं, उन्होंने कश्मीर के पहले मल्टीप्लेक्स थिएटर का शुभारंभ कर दिया। महत्वपूर्ण उपलब्धि, क्योंकि अब तक वहाँ पर सिनेमा हुआ करते थे, थिएटर हुआ करते थे, छोटे टॉकीजें हुआ करती थी। और हम जम्मू की टॉकीज की बात करें तो वहाँ पर पहली टॉकीज हुई थी, वो थी कश्मीर टॉकीज, पहली टॉकीज थी जम्मू कश्मीर की। पर उसके बाद जिस तरह से घाटी में माहौल रहा तीन दशक, 1980 से लेके उन्नीस सौ नवासी नब्बे, यानी तीन तीन दशक में कितना लोगों ने झेला है और भारतीय सिनेमा की उपलब्धियों से वंचित रहे। हालांकि हालांकि समय समय पर वहाँ पर फिल्म फेस्टिवल के माध्यम से लोगों को फिल्में दिखाई गई और इंटरनेट के माध्यम से लोग देखे, पर जो एक व्यवस्था थी सिनेमा हॉल की, टॉकीज की, जो एक एक चलचित्र व्यवस्था का एक आयाम है कि टॉकीज होनी चाहिए, मल्टीप्लेक्स होना चाहिए, वो अब तक नहीं थी। पर बहुत बेहतर पहल यहाँ पर हुई और आज सितंबर 20 में उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने वहाँ पर श्री श्रीनगर के श्रीनगर के एक स्थान पर सिपोरा में मल्टीप्लेक्स का उद्घाटन किया। इसके साथ ही साथ अगर हम बात करें तो दो मल्टीप्लेक्स पुलवामा और शोपियां, वो पुलवामा जो अब तक की आतंकी हमलों से जाना जाता था, वहाँ पर भी शुरुआत कर दी गई। और अगर हम पहली फिल्म की बात करें तो उसकी आज आमिर खान अभिनीत जो फिल्म थी लाल सिंह चड्ढा, उसकी वहाँ शुभारंभ की, उसका वहाँ पर स्क्रीनिंग कराई गई, लोगों ने देखा। और 30 सितंबर से ये सिनेमाघर, ये मल्टीप्लेक्स जो कभी सिनेमा हॉल वहाँ पर नहीं थे, वहाँ पर आज मल्टीप्लेक्स खुला है, आइनॉक्स ने बनाया है, वो मल्टीप्लेक्स की शुरुआत वहाँ हो गई है और 30 सितंबर से वहाँ पर नियमित शो देखे जा सकेंगे, जो कि वहाँ की जनता देख सके।
बड़ी उपलब्धि। उपलब्धि इसलिए बोलेंगे कि जब 370 अनुच्छेद हटा था उसके बाद ये बात की जा रही थी कि नहीं, अब जम्मू कश्मीर में अंदाज नहीं होगा, वहाँ के लोग खुश नहीं हैं, वहाँ के लोग आज़ादी मांगते हैं। पर अब वहाँ के लोग आज़ादी नहीं बल्कि वहाँ के लोग विकास की बात करते हैं और वहाँ पर अब सरकार केवल केवल विकास के आयाम प्रस्तुत कर रही है, क्योंकि भारतीय सिनेमा से परिचित होना भी आपकी अधिकार है और विश्व सिनेमा से परिचित होना भी आपका अधिकार है। तो वो वो मूवी, वो चलचित्र, वो सिनेमा हम मोबाइल में क्यों देखें, वो फिल्म फेस्टिवल के माध्यम से क्यों देखें? हमारा देश मानवाधिकार की व्यवस्थाओं से, मौलिक अधिकार की व्यवस्था से जुड़ा हुआ है। हमारा देश धर्मनिरपेक्ष देश है, हमारा देश विकासशील देश है। और हमारे देश में अगर कोई हम प्रयास करते हैं तो उस प्रयास को अमली जामा पहनाने के लिए भी एक चरणबद्ध प्रक्रिया चलती है, जिसके तहत अब कश्मीर में भी लोग मल्टीप्लेक्स में जाके मूवी देख सकेंगे। आइनॉक्स कंपनी ने मल्टीप्लेक्स बनाया है। यूं तो अगर हम देश में मल्टीप्लेक्स की बात करें तो मल्टीप्लेक्स की शुरुआत अगर हम कहें तो 1990 में हुई थी। दिल्ली में देश का पहला मल्टीप्लेक्स थिएटर बनाया गया था। मल्टीप्लेक्स यानी जहाँ पर कई मूवी एक साथ देखी जा सकती है, जहाँ पर कई स्क्रीन रहती है, इसको मल्टीप्लेक्स बोलते हैं। तो निश्चित रूप से उपलब्धि यहाँ पर बढ़ी। उसके बाद चरणबद्ध तरीके से अन्य देश, अन्य राज्यों में मल्टीप्लेक्स खुलते रहे। तमाम बड़ी कंपनियां हैं, आइनॉक्स की बात करें या पीवीआर की बात करें तो तमाम बड़ी कंपनियां जो मल्टीप्लेक्स बनाती हैं, थिएटर बनाती हैं, उनका संचालन करती हैं। पर यहाँ पर जिस तरह से कश्मीर में तीन दशक बाद एक व्यवस्था के चलते, एक प्रयास के चलते जो मल्टीप्लेक्स आया, निश्चित रूप से कश्मीर के लिए बेहतर परिणाम सामने लाएगा, क्योंकि फिल्में भी सामाजिक दृष्टिकोण रखती हैं और फिल्मों के माध्यम से भी सामाजिक विचारधारा को बदलने का प्रयास किया जाता है, क्योंकि फिल्मों से भी लोग आंदोलित भी होते हैं, फिल्मों से भी लोग संतुलित भी होते हैं और फिल्मों से लोग अनुशासित भी होते हैं और फिल्मों से लोग प्रेरणा भी लेते हैं, बशर्ते वो प्रेरणा अच्छी हो। खराब प्रेरणा होगी तो खराब परिणाम आएंगे। और इसी के तहत आने वाले समय में कहा जा रहा है कि अनंतनाग, राजौरी, पूंछ, बांदीपुरा जैसे करीब से दस से ग्यारह जिलों में इस तरह की व्यवस्था लाई जा रही है और वहाँ पर भी आने वाले समय में मल्टीप्लेक्स खोले जाएंगे। अगर हम अपने देश की बात करें तो हमारे देश में लगभग लगभग दस हज़ार के लगभग स्क्रीन्स हैं, सिनेमा है, टॉकीज़ हैं, जिनको टॉकीज बोलते हैं, जिले जिले में है। और मल्टीप्लेक्स चूँकि बड़े सिटीज़ में रहते हैं, और अगर मल्टीप्लेक्स की बात करें तो लगभग लगभग तीन हज़ार मल्टीप्लेक्स हमारे इस समय देश में है।
तो, तो हम विकास के आयाम पे आगे बढ़ रहे हैं, लगातार चीज़ें बढ़ रही हैं, मॉल्स बढ़ रहे हैं, मल्टीप्लेक्स बढ़ रहे हैं, पर जो व्यवस्था आज कश्मीर में शुरू हुई, जो व्यवस्था अब कश्मीर के लोगों के लिए शुरू हुई है, जो व्यवस्था तीन दशक बाद शुरू हुई है, जो व्यवस्था के माध्यम से अब हम जान सकेंगे कि हाँ, भारत में क्या हम अंग हैं, तो भारत के अंग होने के कारण हमको जो सुविधाएं मिलती है उन सुविधाओं में मल्टीप्लेक्स भी एक है। आइनॉक्स कंपनी का बेहतर प्रबंधन, आइनॉक्स कंपनी का बेहतर विचार और अच्छे विचारधारा के साथ यहाँ पर खोला गया है। तीन खोले गए हैं, मैंने आपको बताया श्रीनगर के सिपोरा में, पुलवामा में और शोपियां में। और ये परिकल्पना उसी समय साकार हो गई थी जब 5 अगस्त 2019 को अनुच्छेद 370 हटाया गया था। उसके बाद ये कहा जा रहा था कि अब कश्मीर में वो काम होने वाले हैं जो तीन दशकों में नहीं हुए, कश्मीर में वो काम होने वाले हैं जो अब तक वहाँ पर लोग वंचित रहे, कश्मीर में वो विकास की धारा रखने वाले हैं जिसका अभी तक कश्मीरों से कोई नाता ही नहीं रहा है। कि कश्मीर राज्य की बात करें तो प्रेम भी है, अपनापन भी है, और जब हम वहाँ के पौराणिक स्थलों की, पवित्र स्थलों की यात्रा पर जाते हैं तो वही अपनापन, वही प्रेम हमको देखने भी मिलता है। वो कश्मीर जो एक तरह एक समय आतंकी घटनाओं से जाना जाता था, वो कश्मीर जो एक समय केवल और केवल रक्त रंजित व्यवस्थाओं से जाना जाता था, वो कश्मीर जो आज भी कभी-कभी हम देखते हैं घटनाएं हो जाती हैं, आतंकी हमले हो जाते हैं और मानवता शर्मसार होती है, उससे जाना जाता रहा है। पर वो कश्मीर अब अपनी बेहतरी के लिए भी जाना जाएगा, वो कश्मीर अब बेहतर परिणाम के लिए जाना जाएगा, वो कश्मीर अब विकास की धारा के लिए जाना जाएगा, वो कश्मीर अब मल्टीप्लेक्स के लिए भी जाना जाएगा, और वो कश्मीर अब आने वाले समय में देश के कदम से कदम मिलाकर देश को विकास के पथ पर अग्रसर करने वाले राज्य के रूप में भी जाना जाएगा। यहाँ पर मैं इस कार्यक्रम के माध्यम से केवल एक बार बताना चाहता हूँ कि अगर आपकी नीयत और मंशा ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि हाँ राज्य के हर लोगों को लाभ मिले, उनको विकास की मुख्य धारा में आने का फायदा मिले, वो देश में मौजूद सारे संसाधनों का उपयोग कर सकें जो उनका मानवाधिकार है, तो उसके लिए यहाँ पर इस तरह की गतिविधियों को बढ़ाना होगा। क्योंकि अगर अन्य राज्यों में मल्टीप्लेक्स सुविधा है, अगर अन्य राज्यों में मॉल है या अन्य राज्यों में बेहतर व्यवस्था है, तो उस बेहतर व्यवस्था से कश्मीर को भी रूबरू कराना आवश्यक है। क्योंकि अगर कश्मीर को रूबरू नहीं होगा तो कहीं ना कहीं ये माना जाएगा कि हम अनुच्छेद तो हटा देते हैं, हम बात तो विकास की करते हैं, पर वो विकास अभी तक हम धरातल पर नहीं उतर पाए हैं और अब ये विकास धरातल पर उतरना शुरू हो गया है। हालांकि पुनर्कथा इसकी व्यवस्था पहले भी हो सकती थी, व्यवस्था करने का प्रयास भी कर रहा था, पर चूंकि कोरोना महामारी जो वैश्विक महामारी थी उसके चलते तमाम बड़ी बड़ी परियोजना परियोजनाएं थी जिन पर लोग काम नहीं कर पाए, जिन पर सरकार काम नहीं कर पाई, उन व्यवस्थाओं पर सरकार का पीछे हटना मजबूरी था, क्योंकि वैश्विक महामारी के चलते बड़ी संख्या में लोग मारे जा रहे थे, बड़ी संख्या में लोगों की जान जा रही थी। उस समय सारी व्यवस्थाओं को छोड़कर, उस समय सारी योजनाओं को छोड़कर केवल एक योजना पर काम करना जरूरी था, वो था लोगों की जान बचाना, यानी स्वास्थ्य सेवाओं को मेंटेन करके, उनका बेहतर प्रबंधन करके और लोगों को बचाने का जो एजेंडा उस समय चल रहा था, उसी एजेंडे को सबसे पहले निभाना जरूरी था और ये हमारी सरकार का नैतिक कर्तव्य था जिसको सरकार ने निभाया। पर जब से कोरोना महामारी के बाद, तीसरी लहर के बाद जब अब स्थिति थोड़ी बेहतर हुई है तो अब विकास की पथ की बात भी हो रही है और इस माध्यम से अब लोगों को बेहतर करने का प्रयास भी किया जा रहा है। क्योंकि एक बात तो स्पष्ट है कि अगर मल्टीप्लेक्स खुलेंगे तो विचारधारा भी बदलेगी, लोग मूवी भी देखेंगे, आनंद भी उठाएंगे और साथ ही साथ प्रेरणा स्रोत भी उनकी पिक्चरें उनकी बनेगी। क्योंकि मैंने आपको कहा कि फिल्में जो होता है समाज का आईना होती हैं और उनसे प्रेरणा लेकर लोग समझते भी हैं। तभी आज भी आप देखते हैं कि लोग सुपरस्टारों को अपना आइकॉन मानते हैं, सुपरस्टारों को अपना आइडियल मानते हैं, इसलिए मानते हैं कि जो उनकी पिक्चरों को देखते हैं। और ऐसा कि हमने देखा है साउथ में जिस तरह से रजनीकांत का एक बोलबाला है और उत्तर भारत में बात करें तो तीनों खान के अलावा तमाम ऐसे बड़े बड़े एक्टर हैं जिनका एक स्थायित्व है, जिनको लोग जानते हैं और जिनको लोग देखने चाहते हैं। तो ऐसी फॉन फॉलोइंग आने वाले समय में कश्मीर में भी होगी, प्रेरणा स्रोत भी होगी, आगे बढ़ने का प्रयास भी होगा। और साथ ही साथ मैं इस कार्यक्रम के माध्यम से केवल एक ही बात और बोलना चाहता हूं कि अगर विकास की परिकल्पना साकार हो रही है तो निश्चित रूप से अब यहाँ पर विकास को बेहतर करने का प्रयास करना चाहिए, समर्थन देना चाहिए। अगर हम किसी चीज़ का समर्थन देंगे तो निश्चित रूप से और चीज़ें बेहतर होंगी, क्योंकि अगर सुविधाएं हैं, अगर कोई व्यवस्था जनता के लिए हो रही है, अगर संसाधन सबसे पहले उस पर अधिकार जनता का है, कि जनता जनार्दन है और जनता अगर वोट बैंक के रूप में लोग उपयोग करते हैं तो जनता जनार्दन के हिसाब से अगर वोट देना जानती है, सरकार बदलना और बनाना जानती है, तो जनता का मानवाधिकार भी है कि उसको सारी सुविधाएं मिले। और निश्चित रूप से यहाँ पर जम्मू कश्मीर में बहुत बेहतर यहाँ पर काम हुआ है। और जो लोग ये सोचते थे कि फिल्में गैर इस्लामिक विचारधारा की होती, मैं आपको बता दूं कि अगर गैर इस्लामिक विचारधारा की होती तो फिल्मों को मुस्लिम वर्ग देखने नहीं जाता, फिल्मों में मुस्लिम वर्ग काम नहीं करता। कलाकार कलाकार होता है और फिल्में समाज का आईना होती है। केवल विचारधारा से जोड़कर फिल्मों को रोकना या फिल्म व्यवसाय को बंद करना एक तरह भी बेहतर विचारधारा नहीं है। इस विचारधारा को बदलना पड़ेगा और आने वाले समय में मैं देखना चाहता हूं और उम्मीद करता हूं कि कश्मीर में तमाम ऐसे आयाम और प्रस्तुत किए जाएंगे जिससे कश्मीर जो अब तक उपेक्षित माना जा रहा था, जो अब तक आतंकी हमलों के लिए जाना जाता था, वो कश्मीर विकास की बात के लिए जाया जाए और आने वाले समय में भी इस तरह के बेहतर परिणाम सामने आएंगे और देश के साथ साथ हमारे भारत के स्वर्ग यानी कश्मीर को भी, निवासियों को भी यहाँ पर कुछ अच्छी सुविधाओं से रूबरू होने का मौका मिलेगा। और इस कार्यक्रम के माध्यम से निश्चित रूप से सरकार प्रशंसनीय काम है और तीस दशक, तीन दशक के जो एक अभिशाप था, उस अभिशाप को हटाकर यहाँ पर मल्टीप्लेक्स की स्थापना की गई है। ऐसी स्थापना और होते रहे और कश्मीर के जो ज़िले ज़िले में इस तरह के मल्टीप्लेक्स सेंटर खोलें जिससे कि लोग समाज के आईने यानी फिल्मों से रूबरू हो सके और परिवर्तन के साथ साथ विकास की धारा में आगे बढ़ सके। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगली बार फिर किसी नए मुद्दे के साथ होगी मुलाकात। तब तक कि मुझे यानी गौरव श्रीवास्तव दीजिए अनुमति। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस।